न्याय की एक प्रक्रिया है। न्याय के सामने एक पक्ष होने के बाद निष्पक्षता के साथ उसकी जांच हो। हम जहां भी पहुंचेंगे एक से ऊपर पहुंचेंगे। भारतीय जनता पार्टी के पास खोने को नहीं है।
राजस्थान में अब सबको इंतज़ार है उपचुनावों की तारीखों का, क्योंकि भाजपा प्रदेश कार्यालय की तरफ से अगर हम बात करें तो संगठन स्तर पर भी, पार्टी स्तर पर भी तैयारियां बखूबी चल रही हैं। सदस्यता अभियान में भी तेज़ी आई है। हमारे साथ सदस्यता अभियान के संयोजक और पूर्व प्रदेश अध्यक्ष Arun Chaturvedi जी मौजूद हैं। भाई साहब, सदस्यता अभियान में भी तेज़ी देखने को मिली है, क्या कहेंगे उसमें?
निश्चित रूप से बहुत ही सक्रियता के साथ कार्यकर्ता काम कर रहा है। हमारे बहुत बड़ी पैमाने पर कार्यकर्ता हरियाणा, जम्मू कश्मीर के चुनाव में गए हुए थे। बहुत सारे कार्यकर्ता बाढ़ का प्रकोप भी था, इस कारण से अब सब अपने अपने चुनावी काम से लौट करके आए। नीचे भी हर बूथ के ऊपर, शक्ति केंद्र के ऊपर लगातार सदस्यता के काम को गति देने में कार्यकर्ता लग रहा है। पैंतीस लाख के आसपास सदस्य बन गए, गति लगातार बढ़ती जा रही है और निश्चित रूप से जो लक्ष्य पार्टी ने तय किया है उस लक्ष्य को हम प्राप्त करें।
भाई साहब, हालांकि चुनाव हो, उपचुनाव हो, हर पार्टी के अपने अलग अलग दावे होते हैं, लेकिन सात सीटों पे उपचुनाव की बात करें तो एक सीट पे ज़रूर लग रहा है कि भाजपा उसे जीत सकती है सहानुभूति फैक्टर के तौर पे, राजनीतिक हलकों की अगर बात करें, लेकिन बाकी की उपचुनाव की वैतरणी को कैसे पार करेंगे?
देखिए, आप जानते हैं कि इन सात सीटों में से एक भारतीय जनता पार्टी के पास थी, एक बाप के पास थी, एक हनुमान बेनीवाल जी की पार्टी के पास थी, बाकी Congress के पास थी। भारतीय जनता पार्टी के पास खोने को नहीं है। हम एक लंबी छलांग लगाने की तैयारी में और विश्वास है कि हम निश्चित रूप से इन सात चुनावों को जीतने की स्थिति में पूरी तैयारी के साथ खड़े हैं। हम जहां भी पहुंचेंगे एक से ऊपर पहुंचेंगे और अपने इस टैली को हम बढ़ाने वाले हैं।
पाँच तारीख को हरियाणा में भी चुनाव है, रेवाड़ी का आपको भी प्रभारी बनाया गया था, नारनौल में कैलाश चौधरी जी हैं और पूरे हरियाणा की बात करें तो डॉक्टर सतीश पूनिया है। हरियाणा में किस तरह की तैयारी है? और जैसे कि शुरुआत में लग रहा था कि Congress क्लीन स्वीप मारेगी, लेकिन अब धीरे धीरे स्थितियां चेंज हो रही है, ये बदलाव, ये परिवर्तन, ये किस प्रकार से है? क्या आप लोगों की मेहनत है?
जब आज चुनाव में कल हरियाणा का व्यक्ति वोट देने जाने वाला है तो उसको इस बात इस, ये बातें बड़ी अच्छी तरह ध्यान है कि दस साल पहले जो सरकारें रही वहाँ पर, उन्होंने किस प्रकार से पर्ची और खर्ची की सरकार चलाई, जातिवाद को बोलबाला रहा, परिवारवाद का बोलबाला रहा, भ्रष्टाचार चरम पर था और दस साल के भारतीय जनता पार्टी के शासन में निष्पक्षता के साथ परीक्षाएं हुई। कॉमन आदमी को बिना किसी सिफारिश के, बिना किसी खर्चे पर मात्र पाँच सौ रुपये के परीक्षा के शुल्क के आधार पर उनकी नियुक्ति होने काम हुआ। लॉ एंड ऑर्डर पूरी तरह नियंत्रण में, भ्रष्टाचार के ऊपर समाप्ति है। Congress के जितने झूठ उन्होंने लोकसभा चुनाव में बोले थे वो सारे झूठ अब धरातल पर आ गए। आज हरियाणा की जनता एक बार फिर तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाने की तरफ जाती मुझे दिख रही है।
मतलब हरियाणा के दौरे पे भी हम गए थे वहाँ, ठीक है लोगों को नाराज़गी तो नहीं है, लोग सिर्फ बदलाव करना चाहते हैं, इस वजह से शायद दूसरी पार्टी को वोट देने की बात कर रहे थे, कई मौक़ों पे हमने देखा। लेकिन जो विकास की जहाँ तक बात है, ज़रूर हरियाणा में हाईवे कनेक्टिविटी हो गई, इंडस्ट्रीज़ हो गई, सड़कें बन रही है, सब कुछ है, लेकिन आज भी एक आम आदमी के हिसाब से देखें तो गांव, गलियों, चौबारों की जो अंदरूनी जो चीज़ें हैं उसको लेके थोड़ा बहुत लोग शिकायत करते दिखाई।
देखिए, मोटो हरियाणा का बहुत बड़े पैमाने पर हरियाणा कृषि आधारित प्रदेश है। ये देश का अकेला राज्य है जहाँ चौबीसों फसलों के ऊपर एमएसपी है। ये दस साल में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने करने का काम किया। आपको ध्यान होगा कि पिछली CONGRESS सरकार के समय हम बाजरा, हमारा किसान हरियाणा में रिश्तेदारी निकालता था, हरियाणा में बेचता था। हम बारह सौ में खरीदते, यहाँ बिकता था और वहाँ बाईस सौ रुपये में बिकता था। अभी बाजरे की समर्थन मूल्य वहाँ चौबीस सौ के ऊपर है, गेहूँ का अट्ठाईस सौ रुपये के आसपास है। ये जो सारी स्थिति है, इन सब में वो कहते हैं कि एक विषय नहीं, हर विषय के ऊपर इस सरकार ने सकारात्मक रूप हुए हर क्षेत्र का, हर वर्ग का विकास हो, उसको ध्यान में रखते हुए नीति और कार्यक्रम बनाए। वो धरातल पर भी धीरे धीरे उतरते हुए दिख रहे हैं सबको।
सब ये तो रही हरियाणा चुनावों की बात। जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें तो वहाँ क्या लग रहा है आपको?
मैं एक बात से आश्वस्त हूँ कि सरकार वो भारतीय जनता पार्टी बनाएगी। सब लड़ाई चल रही है, सब अपने अपने दावों के साथ चल रहे हैं। आज जम्मू कश्मीर का आदमी जितने समाचार आ रहे हैं वो 370 की समाप्ति से खुश है। वो नहीं चाहता कि 370 और 35 से दोबारा लगाए जाएं। वो CONGRESS के घोषणा पत्र में जब कहा है कि पत्थरबाजों को हम रिहा करेंगे, उन दिनों को वापस नहीं लाना चाहता कि पत्थरबाजों को रिहा रिहा करके उनको सड़कों पर देखा जाए। वो अमन चैन चाहता है, शांति चाहता है, जमहूरियत चाहता है। इस सब को लेकर के आज भारतीय जनता पार्टी या जो ऐसे तत्व उन सब के खिलाफ वोट देता हुआ दिख रहा है।
अच्छा, लेकिन इसके उलट लेह की अगर बात करें तो सोनम वांगचुक जो एक सामाजिक कार्यकर्ता है वो दिल्ली तक भी पहुंचे हैं, महात्मा गांधी की समाधि तक भी, अपनी किन्हीं मांगों को लेकर।
नहीं, सोनम वांगचुक एक बहुत ही प्रभावी वहाँ के सामाजिक कार्यकर्ता हैं और वहाँ के क्षेत्र के विषयों को उठाते हैं, अपने विषयों को लेकर के आए हैं। सरकार भी सुनने को तैयार है, पहले भी सरकार ने वहाँ सुना है। ये विषय केवल उतना नहीं, वहाँ के पार्टी के लोग भी या पार्टी का जो प्रशासनिक तबका वहाँ पर है वो भी इन सब विषयों को सोनम वांगचुक के साथ है। एक लोकतांत्रिक तरीके से उन्होंने अपना विषय रखा है, उस विषय के ऊपर सरकार सुनेगी और जो प्रशासनिक और शासकीय सीमाओं में जितनी चीज़ हो सकती है, हम सब की प्राथमिकता में लेह और लद्दाख है। वो सीमा का वो क्षेत्र है जहाँ किसी प्रकार से कोई अशांति नहीं चाहता और सबको साथ लेकर के देश के साथ चीमा से रोज़ मुकाबला करता है। वहाँ के लोग चीनियों के साथ आज पूरी तरह से एक बॉर्डर के नाते, बहुत सीमा प्रहरी के नाते खड़े हैं। उन सब के साथ केंद्र सरकार और भारतीय जनता पार्टी साथ खड़ी।
अच्छा, लौटते हैं राजस्थान की तरफ। पेपर लीक का मुद्दा है, किरोड़ी लाल जी के कई मरतबा ट्वीट भी आ चुके हैं, कई मरतबा मीडिया में बयान भी आ चुके हैं कि मैं जब सारा सामान मैं दे चुका हूँ उसके बाद भी कार्रवाई में ढिलाई क्यों?
आप सब जानते हैं कि न्याय की एक प्रक्रिया है। न्याय के सामने एक पक्ष होने के बाद निष्पक्षता के साथ उसकी जांच हो और जांच होने के बाद जो निष्पक्ष निष्कर्ष निकल के आता है उसके बाद कार्रवाई की बात होती है। हम सब जानते हैं कि सरकार बनने के तुरंत बाद चाहे ज़मीन घोटाले का विषय होगा या पेपर लीक का, इन सब विषयों को लेकर के एस I T बनाने की बात, इसी को एस ओ जी को देने का विषय, लगातार राजस्थान सरकार ने कार्रवाई की है। बड़े बड़े लोग इसमें परीक्षा के उसमें आरपीएससी के मेंबर जैसे लोग पकड़ में आए, पुलिस के लोग भी काफ़ी पकड़ में आए। एसआई की परीक्षा में भी इसी तरह बहुत बड़ी से बहुत तेज़ी से जांच लगातार बढ़ रही है। ये जांच की एजेंसी की रिपोर्ट के बाद सरकार निष्कर्ष पर जो आएगी निश्चित रूप से कार्रवाई करेगी, चाहे कोई कितना भी बड़ा हो, बड़े बड़े मगरमच्छों को भी सरकार पकड़ेगी और कोई कोताही नहीं करेगी।
अच्छा, एक आखिरी सवाल है, Congress की राष्ट्रीय प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत के ट्वीट पर क्या प्रतिक्रिया?
नहीं, उन्होंने इशारों में बात की है, वो इस उम्र में इशारे करती होंगी, मैं नहीं करता, इसलिए इशारों में नहीं, जो बात कहनी है उनको साफ कहें। भारतीय जनता पार्टी के ऊपर उन्होंने किसी प्रकार का आरोप नहीं लगाया, इसलिए कोई तथ्यों के आधार पर कोई चीज़ आएगी तो उसके बारे में बात करेंगे।
इतने हमारे साथ Arun Chaturvedi जी, इनका साफ तौर पर कहना है कि सात उपचुनाव में BJP जीतती हुई नज़र आ रही है और सदस्यता की अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं अब सदस्यता अभियान में भी तेज़ी आई है। हर कार्यकर्ता पूरी एड़ी चोटी का जोर अपना लगा रहा है और साथ ही साथ हरियाणा जम्मू कश्मीर चुनाव के बारे में चतुर्वेदी जी ने कहा कि वहाँ पर भी भाजपा पहले कुछ और समीकरण हो सकते थे, लेकिन अब जो हवा चल रही है वो कहीं ना कहीं भाजपा की चल रही है। दस साल का जो विकास हरियाणा में भाजपा के द्वारा हुआ है, भाजपा शासनकाल में हुआ, लोग उसकी तारीफ कर रहे हैं और वापस से उसी शासन को रिपीट करना चाहते हैं। किरोड़ी लाल जी के मुद्दे पे Arun Chaturvedi जी ने कहा कि कानून की अपनी एक प्रक्रिया है, कानून अपने हिसाब से काम करता है, किरोड़ी लाल जी को चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। सुप्रिया श्रीनेत के ट्वीट पर इन्होंने कहा कि जो लोग इशारों में बात करते हैं उनके ऊपर किसी भी प्रकार की कोई प्रतिक्रिया देना मैं उचित नहीं समझता। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।